नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ह्यूमन Herpesviruses पे। दोस्तों Herpesviruses herpes viridae family से बिलोंग करते हैं। ये एक बहुत बड़ी फैमिली है जिसमें बहुत सारे वायरसेस आपके आते हैं, Herpesviruses. तो Herpesviruses जनरली अगर हम देखें तो बहुत सारे Herpesviruses होते हैं, एनिमल Herpesviruses भी होते हैं, लेकिन यहाँ पर हम सिर्फ बात कर रहे हैं ह्यूमन Herpesviruses की, यानी कि ऐसे Herpesviruses जो ह्यूमन बींग्स को इन्फेक्ट करते हैं। तो टोटली देखें तो आठ ऐसे ह्यूमन Herpesviruses हैं जो ह्यूमन बींग्स को इन्फेक्ट करते हैं, राइट। तो सबसे पहले हम इसकी morphology की बात करते हैं। तो ये स्ट्रक्चर आपके सामने है। हर्पीज वायरस कैसा है? एकदम स्फेरिकल या सर्कुलर आप कह सकते हैं, स्फेरिकल वायरस है जिसका साइज है 150 टू 200 नैनोमीटर इसका साइज होता है, राइट। तो आ, दूसरा पॉइंट, ये आपका एनवेलप्ड वायरस है, यानी कि इसकी आउटर कवरिंग में क्या प्रेजेंट है, एनवेलप से बनी हुई है। अभी पढ़ेंगे हम क्या है एनवेलप, राइट। और तीसरा पॉइंट है कि ये एक डीएनए वायरस है, डीएनए वायरस यानी कि इसका जो जीनोम है, जो जेनेटिक मटेरियल है इसमें, वो डीएनए प्रेजेंट है। जैसा कि आपको पता है कि वायरसेस में एक ही जेनेटिक मटेरियल प्रेजेंट होता है, या तो डीएनए होगा या आरएनए होगा। तो उसके बेसिस पे हम उनको क्लासीफाई करते हैं। अगर डीएनए प्रेजेंट है तो उसको डीएनए वायरसेस वायरस बोलते हैं, अगर आरएनए प्रेजेंट है तो आरएनए वायरस बोलते हैं। तो यहाँ पे जो हर्पीज वायरस है वो कैसा वायरस है, डीएनए वायरस है, क्योंकि इसमें डीएनए प्रेजेंट होता है। तो हर्पीज वायरस में आपका डबल स्ट्रैंडेड, जैसा कि आप देख रहे हैं, ये देखिए इस पे क्या प्रेजेंट है, डबल स्ट्रैंडेड लीनियर, सर्कुलर नहीं है, डीएनए कैसा है, लीनियर है, लीनियर डीएनए इसमें प्रेजेंट है, डबल स्ट्रैंडेड लीनियर डीएनए इसमें प्रेजेंट है। और दोस्तों एक खास बात और इनकी क्या होती है इन वायरसेस की, कि ये वायरस हमारे लेटेंट फेज पे रहते हैं, यानी कि ये लेटेंसी शो करते हैं। लेटेंसी का मतलब है कि आ, ये वायरस आपकी बॉडी में काफ़ी टाइम तक हिडन फॉर्म में रह सकता है, डॉर्मेंट फेज में रह सकता है, यानी कि प्रेजेंट तो होगा आपकी बॉडी में, राइट, लेकिन ये आपकी बॉडी में कोई इलनेस या कोई इन्फेक्शन या कोई डिजीज कॉज नहीं करेगा काफ़ी टाइम तक, ठीक है। तो धीरे धीरे अगर आपके बॉडी की इम्यूनिटी अगर डाउन हो रही है, अगर आप इम्यूनो कंप्रोमाइज हो रहे हैं, तो इसको मौका मिल जाएगा और ये अटैक करना शुरू कर देता है। यानी कि फिर क्या बोलेंगे आप उसको, रिकरेंट इन्फेक्शन, रिकरेंट इन्फेक्शंस इसकी केस में होते हैं। गॉट it या आप उसे बोल सकते हैं लेटेंट इन्फेक्शंस या परसिस्टेंट इन्फेक्शंस। तो इसके अगर morphology की बात कर रहे हैं दोस्तों, तो ये जो आप देख रहे हैं ये structure, this is called the nucleocapsid, right. इस न्यूक्लियोकैप्सिड के अंदर जब आप जाते हैं तो हमें मिलता है इसका genetic material, that is double stranded linear DNA. Got it. तो ये जो डीएनए आपका है, it comprising of 125 to 240 kilo base pair nucleotides. ये जो डीएनए आपका है ये कैसे, किससे बना हुआ है? अराउंड 125 टू 240 किलो बेस पेयर न्यूक्लियोटाइड से मिलके बना हुआ है। Got it. और इसके बाहर जो आप कवरिंग देख रहे हैं ये क्या आपकी कैप्सिड, इसको क्या बोलते हैं? न्यूक्लियोकैप्सिड या कैप्सिड। और ये कैप्सिड किससे बना होता है? कैप्सोमेयर से मिलके बना होता है। तो अराउंड 162 कैप्सोमेयर से, कैप्सोमेयर से ये आपका न्यूक्लियोकैप्सिड बना हुआ है। अब इससे बाहर की तरफ आए हैं तो ये जो स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं between the outer most layer and this nucleocapsid, इसके बीच में जो आप ये स्ट्रक्चर देख रहे हैं एमॉर्फस टाइप का स्ट्रक्चर, या आप कह सकते हैं एसिमेट्रिक टाइप ऑफ स्ट्रक्चर, इस स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं टेग्यूमेंट। ये क्या है? टेग्यूमेंट। Got it. उसके बाद बाहर की तरफ आई हैं तो बाहर की तरफ ये हमारी क्या है? एनवलप। अब देखिए एनवलप के हमारे दो पार्ट हैं, एक तो है लिपिड पार्ट। ये लिपिड पार्ट हमारा होस्ट सेल से डिराइव्ड होता है, यानी कि ये वायरस जहां, अ, इन्फेक्शन कर रहा है, जिस टिश्यू पे इन्फेक्शन कर रहा है, वहां से डिराइव्ड होता है ये लिपिड पार्ट। Got it. तो इस लिपिड पार्ट में आपके कुछ ये, ये इस तरह के स्ट्रक्चर्स, छतरी के टाइप के स्ट्रक्चर्स, स्पाइक्स, इनको हम बोलते हैं स्पाइक्स, ये आपके इसमें एम्बेडेड होते हैं। Got it. तो इन स्पाइक्स को हम क्या बोलते हैं? That is the protein part. ये क्या है? Protein part of the envelope. Protein यानी कि ग्लाइकोप्रोटीन्स। ये क्या है? ग्लाइकोप्रोटीन्स। ये सारे जो आप स्ट्रक्चर्स देख रहे हैं। Got it. तो ये ग्लाइकोप्रोटीन्स और लिपिड मिलके क्या बना रहे हैं? एनवलप। ये मिलके क्या बना आपका? इस वायरस का एनवलप बना। Got it.
एक बार फिर से सुनिए कि एनवलप के दो पार्ट होते हैं, एक तो लिपिड पार्ट, दूसरा protein part. Got it? Lipid part जो होता है आपका वो होस्ट सेल की होस्ट सेल की न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से डिराइव्ड होता है। होस्ट सेल मीन्स जिस सेल, जिस होस्ट को ये इन्फेक्ट कर रहा है, ठीक है, उस होस्ट की इन्फेक्टेड सेल की आ, जो मेम्ब्रेन होती है, got it, nuclear membrane, nuclear membrane से ये डिराइव्ड होता है। दूसरा है हमारा प्रोटीन पार्ट, राइट। तो इस प्रोटीन पार्ट में क्या होते हैं, ग्लाइकोप्रोटीन स्पाइक्स हमारे प्रेजेंट होते हैं, स्पाइक्स इसमें, ठीक है। तो ग्लाइकोप्रोटीन स्पाइक्स और लिपिड मिलके एनवलप बनाते हैं, क्लियर। और दूसरी बात यह है कि दोस्तों अगर हम इसके डीएनए की बात करें, हर्पीज वायरस के डीएनए की बात करें, तो इस डीएनए का रेप्लिकेशन जो है बाकी डीएनए वायरसेस के रेप्लिकेशन की ही तरह होता है। लेकिन एक खास बात क्या है जो आपको याद रखनी है कि इसका जो रेप्लिकेशन होता है वो रोलिंग सर्कल मैकेनिज्म से होता है, ये आप याद रखें, ये इसकी खासियत है। क्यों? क्योंकि क्या होता है कि ये जो लीनियर डीएनए है आपका, ठीक है, ये होस्ट सेल के साइटोप्लाज्म न्यूक्लियस में एंटर करने के बाद ये क्या बन जाता है, सर्कुलर डीएनए में कन्वर्ट हो जाता है। एक बार फिर सुनिए कि ये जो डबल स्टैंडर्ड लीनियर डीएनए है हर्पीज वायरस का, ये ह्यूमन बींग्स की सेल के अंदर जाके उसके न्यूक्लियस पे जब एंटर करता है तो ये वहां कैसा बन जाता है, सर्कुलर बन जाता है, सर्कुलर डीएनए में कन्वर्ट हो जाता है। और फिर इसका जो रेप्लिकेशन होता है वो इस मैकेनिज्म से होता है, रोलिंग सर्कल मैकेनिज्म से। Got it? तो ये वायरस जो है ह्यूमन Herpesvirus, ये बहुत खतरनाक वायरसेस होते हैं। ह्यूमन बींग्स में बहुत तरह के इन्फेक्शंस कॉज करते हैं। मेनली ये हमारी स्किन इन्फेक्शंस कॉज करते हैं, हमारी त्वचा में इन्फेक्शंस कॉज करते हैं और हमारे जननांगों में भी ये इन्फेक्शन कॉज करते हैं, यानी कि जेनिटल ऑर्गन्स पे इन्फेक्शन कॉज करते हैं। इसमें क्या होता है कि जो हमारे लीजन्स बनते हैं उनमें खुजली होती है बहुत ज़्यादा, ठीक है, और वो लीजन बहुत ही ज़्यादा पेनफुल होते हैं, दर्दनाक होते हैं, फफोले टाइप के बन जाते हैं, ठीक है, दाद या फिर घाव बन जाते हैं। Got it? वो घाव कभी आपके आते हैं फिर कभी चले जाते हैं, ठीक है, इस तरह के लीजन्स इस केस में बनते हैं आपके। बात करते हैं हर्पीज वायरस के classification की। तो जैसा कि हमने आपको बताया कि हर्पीज वायरसेस ये हर्पीज विरिडी फैमिली से बिलोंग करते हैं और इसकी हर्पीज विरिडी फैमिली की तीन सब फैमिली हमारी होती, इसकी होती है, अल्फा, बीटा एंड गामा। तो सबसे पहले बात करते हैं अल्फा सब फैमिली की। तो ये बात भी हमने आपको बताया कि इस वायरस की क्या प्रॉपर्टी है कि ये लेटेंट इन्फेक्शंस आपका कॉज करता है, यानी कि ये लेटेंट फेज में रहता है, डोरमेंट फेज में रहता है। तो बॉडी की बहुत सारी साइट्स में, बहुत सारे न्यूरॉन्स में या बहुत सारी ग्लैंड्स में ये क्या होते हैं, हमारे लेटेंट फेज में रहते हैं। तो अल्फा सब फैमिली की अगर बात करें तो इसके जो हर्पीज वायरसेस हैं उनकी साइट ऑफ लेटेंसी है न्यूरॉन्स में, यानी कि ये न्यूरॉन्स में हमारे लेटेंट फेज में रहते हैं। और इसके जेनरा की अगर बात करें तो अल्फा सब फैमिली में दो जेनरा हैं, simplex virus and varicella virus. तो सिंप्लेक्स वायरस की अगर बात करें तो इसके ऑफिशियल नेम है human herpes virus first and human herpes virus two इसमें आते हैं। ह्यूमन Herpesvirus फर्स्ट का जो कॉमन नेम है that is herpes simplex virus type one और ह्यूमन Herpesvirus टू का कॉमन नेम है herpes simplex virus type two, right. दूसरा जेनरा है वेरिसेलो वायरस जिसका ऑफिशियल नेम है ह्यूमन Herpesvirus थ्री और इसका कॉमन नेम है वेरिसेला जोस्टर वायरस। दूसरी सब फैमिली है बीटा फैमिली, इनकी साइट ऑफ लेटेंसी है ग्लैंड्स या फिर किडनीज, राइट, और लिम्फॉइड टिश्यूज यानी कि टी सेल्स में, लिम्फॉइड टिश्यूज के टी सेल्स में, गॉट इट। तो जेनरा की अगर बात करें तो ग्लैंड्स और किडनीज में जिनकी साइट ऑफ लेटेंसी होती है उनका उसका जेनरा है साइटोमेगालो वायरस, ऑफिशियल नेम है ह्यूमन Herpesvirus फाइव और कॉमन नेम भी इसका साइटोमेगालो वायरस है, शॉर्ट में इसको सीएमवी बोलते हैं। लिम्फॉइड टिश्यूज टी सेल्स में जो लेटेंट फेज में रहते हैं जो हर्पीज वायरसेस, उनका जेनरा है रोजियोलो वायरस और ऑफिशियल नेम की बात करें तो human herpes virus six and human herpes virus seven, इसमें दो आते हैं। कॉमन नेम की बात करें तो कॉमन नेम भी इनके सेम है, human herpes virus six and seven, got it. Third sub family है गामा। साइट ऑफ लेटेंसी की बात करें तो ये बी सेल्स में हमारे लेटेंट फेज में रहते हैं, लिम्फॉइड टिश्यूज बी सेल्स में, गॉट इट। जेनरा की बात करें तो दो जेनरा हैं, लिम्फोक्रिप्टोवायरस एंड रेब्डिनो वायरस। ऑफिशियल नेम की बात करें तो लिम्फोक्रिप्टोवायरस का ऑफिशियल नेम है ह्यूमन हर्पीज फोर और रेब्डो रेब्डिनो वायरस का है human herpes eight. Human herpes eight का जो कॉमन नेम है that is Epstein Barr virus four का, ह्यूमन हर्पीज फोर का, और ह्यूमन हर्पीज एट का जो कॉमन नेम है that is Kaposi's sarcoma associated herpes virus इसको बोलते हैं, गॉट इट। तो दोस्तों आई होप कि आपके समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है ये लेक्चर तो आप प्लीज़ लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, और चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करिए चैनल को ज़रूर, और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए ताकि आने वाली वीडियोज़ की जो नोटिफिकेशन है वो आपको मिलती रहे। Thank you very much.